हेलो एब्रिवान, आजको वीडियो मां हामी यहरू BE aerospace engineering को बारे मां डिसकस गणने छो aerospace engineering क्ये हो, difference between aeronautical and aerospace engineering नेपाल मां कुणकुण इन्युवसिटी ले यो कोस पढ़ाय राचा eligibility, syllabus, foreign country बाट एरो एस्पेस इंजिनेरिंग पन्डू बह बने नेपाल मां काम गणना लाए केस समस्या हुँँच की नाई अनि किये काम हुँँच एन्ड सैलेरी कती हुँँच तो, तो सब को बारे मां डिसकस गणने छो aerospace engineering, mainly engineering को डुईटा ब्रांच कभर गचा aeronautical and astronomical engineering initially aeronautical engineering ने ठियो, बट with time flight technology एडवांस हुदे गयो अनि aerospace engineering आयो aerospace engineer संग aircraft, spacecraft, missile, weapon system, etc. को नौलेज हुँच aerospace engineer हरुको main focus, flight safety, fuel efficiency, operating cost, अनि environmental impact like कम गणने, etc. हुँच aerospace engineering, mainly aircraft और spacecraft को study रडिजाइन हुच aerospace engineer संग और्थ को atmosphere भीतर या बाहरा यूज हुँच हुँच spacecraft, aircraft हरुको बारे मां नौलेज हुच बट, aeronautical engineering मा mainly study, aircraft को डिजाइनिंग मा गरीँच चुन aircraft हरु अर्थ को atmosphere भीतर अनि अपरेट हुँच लाइक, aeroplane, helicopter, etc. एरो-space engineer ले spacecraft design, introduction to astronautics, spacecraft dynamic, orbital mechanics, etc. सब्जेक्ट पन्ने हुच अनि, aeronautical engineer ले aircraft structure, flight mechanics, aircraft stability and control, etc. सब्जेक्ट पन्ने हुच तप हरु जुन सुके कोस चुजगानू के ही सब्जेक्ट सरु कमन हुच लाइक, dynamics, propulsion, fluid mechanics एक तर ले aerospace engineering लाइ, aeronautical engineering को superset भांदानी हुच नेपाल मा पहिलात योकोस एवालेबल थियाना, तर 2018 देखी योकोस पुल्चो campus को Department of Mechanical Engineering को अंडर पढ़ाऊना थालियेको हो। नेपाल मा एले मातरा 31 उनिवरसिटी एफिलेटेट पुल्चो campus ले योकोस पढ़ाई राचा, यसमा टोटल 48 वटा सीर्च, चसमा 12 वटा रेगुलर औनी 36 वटा एस्टुडेंस ले फूलफी पेमेंट गनू पने हुँच इदी रेगुलर मा नाम निकालनू भवथने 4 सालको 64 चाजा जती पे गनूपणे हुँच अणि उथी पेइंग मा हुआ het देन 6 सालको 6 लाग पे गनूपणे हुँच अणि एचे 4000 0.90 अजती पे गनूपणे हुँच जुनकी रिफंड़बल हुँच नेपाल भाट पहिला पहिला एस्टूजेंस हरू बाइर को कंट्री लाइक इंडिया, चायना, फिलिपिन्स जाने बत्यों पर्णा लाइ अईले पनी गई राचा बट अब हैमरो नेपाल में यो कोस पड़ाऊना थाले पछी अब त्यों स्टूजेंस हरू जस लाइ फर्ण कंट्री को एक्स्प्रेंस कवर गण्दा गार हुनते हो तीनी हरू लाइव पनी इजी हुन्छा एरो एस्प्रेस इंजिनेरिंग पर्णा लाइ तपा हरू को 11 और 12 को सब सब्जेक्ट मा मिनिमूम सी गेरेड हुने पर्यो एंड आयोई को इंट्रांस इक्जाम दिनू पन्ने हुन्छा आयोई को डिपार्टमेट अफ मेकानिकल इंजिनेरिंग ले फर्ण कंट्री को इनवर्सेक्टी जहरू को एरो एस्प्रेस इंजिनेरिंग को स्लेवस देखे रा नेपाल को लागी योटा जेनरीक स्लेवस पन मां काम गरी राचा त्यो पनी तप यहले 6 सेमेस्टर तीर पर्ण पनु हुने चा अन्मेंड एर भेहकल्स हरू मस्लिम मोडन फार्मिंग वेदर फर्कास्ट शर्विलियंस हिमाले हरू मां सच रिक्स की अपरेशन मां यूज हुन चा अनि कुण सेमेस्टर मां कुण कुण सब अनि इस्टो स्टुडेंस को मन मां डाउट आउन शक्षा कि कहां पध्या बेटर हुन चा लाइक नेपाल मां पढ़ने की इंडिया चाइना एसेक्टर देन योकुरा तपाय मां डिपेंड गाचा योकुरा तअभियस हो कि चाइना इंडिया फिलिपिस हरू धेरे पहला द देखी नई यो कोस पढ़ाए राको छा तीनी हरूको लाब नी पूरा इकुइप्ट हुन चा एंड तेहां इंटांसिब गणा या जब पनलाए कंपेरिटिवली नेपाल हंदा इजी हुन चा अनि पूल्चक मा पनी कही लाब हरू बनाको छा एंड असे बन देचा नेपाल पनी फ्यूचर मा यो सेक्टर मा इंप्रूब गढ़ाई जान चा बट एट इंस्टाइन्ट अईले नेपाल फरन कंट्री को कोस लाइक कम्पीट गणा सक देना होब इन कमीं फ्यूचर हम्रो नेपाली नी तेई लेबल को क्वालिटी एजुकेशन प्रवाइड गरोष एं यो कुर हरू कॉंसिटर गणू हला एक तक कलेश को फित तपैको लागी एफ़र्डेवल छकी छेईना और एदी जून कलेश पेइंग मा पढ़ना जानु भो वने त्यो कलेश को प्लेश्मिट कस्तो छ एरो एस्पेस इंजिनेरिंग को स्टुडेंस ले इंटर्शिप गणा पाउंचकी पाउंदेना कलेश बारेमा पूरे डिटल मा रिशाच गणु हला किना भने जरूरी छही न कि फरन कंट्री को सबई कलेश एक दमई राम्रो हुन छ आड़ एदी इसकलसी पाउनु भो भने एक दमई राम्रो अनी पठाई सकी सके पची तपई हरो फरन कंट्री में काम गणा सकनु हुन छ याथ नेपाल में NEC मा आफोला ही रजीस्टर गरी काम गणा सकनु हुने छ NEC घनको नेपाल इंजिनेरिंग काउन्सिल NEC मा रचिस्टर गणना मैक्सिमम मा छो महिना टाइम लागना सक्षा बट ट्यो बीच मा तपायले NEC ले इस्यू गरे को प्यपपर पाउन हुने छा जसमा तपायको रचिस्ट्रेशन नंबर हुन छा एज प्रूब की तपायले रचिस्ट्रेशन को लागी एपलाई गन्नु भाच्छ नेपाल मा एले इंटरनेशनल एरपोट हरू अजे थपिन छा केई अंडर कंस्ट्रक्शन छन ये बाटा बुजन शकें छा कि फ्यूचर मा एरो एस्पेस इंजिनियर को दिमार्ड वर्ने वाला छा एरो एस्पेस इंजिनियर ले आपनो इस्टार्ट अपनी गन्न सक्छ चैलेरी को कुरा गता एबरेज मान एउटा एरो एस्पेस इंजिनियर ले नेपाल मा पचास हजादेकि डेलाग समग कमाउं छ अलि कम या बढ़ी नी हुना सक्छ त्यो मेनली तपायको ट्यालेंट र और दीमार्ट मा फरक पाचा एंड विट एक्सपेरियेंश तपायको सैलेरी पनी बढ़ दे जान छा